जय Hind and welcome back to our channel जिसका नाम है AgniveerOnline. सो फार अभी तक हमने जितनी भी वीडियोस बनाई हैं सब में हम किसी ना किसी क्वेश्चन का आंसर ज़रूर देते हैं, तो वैसे ही हम आज की वीडियो में भी करने वाले हैं। आज का जो क्वेश्चन होने वाला है वो एक तरीके से एक टिप है। अगर आप इसको फॉलो कर पाए, आप इसको अमल में ले आए, तो हो सकता है कि बहुत हद तक चांसेस हैं कि आप agniveer बनने के अपने सपने को ज़रूर पूरा करेंगे। तो मेक श्योर करें इस वीडियो को आप ज़रूर एंड तक देखें। इस वीडियो में जो बात होने वाली है वो होने वाली है कि आप agniveer के लिए तैयारी कैसे करोगे। ठीक है, आपको पता है आपको agniveer बनना है, बट उस पूरे पाथ को कवर करने के लिए एक प्लान होना चाहिए आपके पास, राइट? तो उस प्लान को ही हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। तो मेक श्योर करना आप इस वीडियो को एंड तक देखें, हमारी बाकी वीडियोस को भी लाइक करें, कमेंट करें, देखें ज़रूर, चैनल को सब्सक्राइब करें। और अगर आप Agniveer army, air force, navy की तैयारी कर रहे हो तो एक बार आप हमारी साइट AgniveerOnline का ज़रूर विजिट करें। वहाँ आपकी हेल्प के लिए आपको मिलेंगी e books, books, model papers जैसे कई सारे रिसोर्सेज जो कि आपको agniveer बनने में हेल्प करने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं अपना आज का वीडियो। तो सबसे पहले हमने क्या करा है, ये रजीम है पूरे टोटल सिक्स मंथ्स का, इसको हमने छः महीने में डिवाइड करा है। तो अगर आप तैयारी छः महीने पहले से स्टार्ट कर रहे हो तो आप इसको फॉलो कर सकते हो। इसमें हमने पूरे रूटीन को दो हिस्सों में डिवाइड करा है। सबसे पहले होने वाला है इनिशियल प्रिपरेशन, जिसमें कि जो कि आपके शुरुआत के तीन महीने होंगे उसमें आपको किस किस बातों का ध्यान रखना है, कैसे आपको प्रिपेयर करना है सारे सिलेबस को, ताकि आप अपने अगले स्टेप में जो कि आपका फेज़ टू होने वाला है उसमें उसको आप और अच्छे से समझ पाएँ। जो पहला स्टेप है वो इनिशियल प्रिपरेशन होगा, और जो दूसरा होने वाला है वो होने वाला है इंटेंसिव स्टडी एंड रिवीजन, जिसमें कि आप और अच्छे से डेडिकेटेडली चीज़ को पढ़ोगे और टॉपिक को डीपली जाके समझोगे। इसके साथ साथ आप रिवीजन में भी ध्यान दोगे। तो चलो इनको डीपली डिस्कस करते हैं आगे अपनी आने वाली स्लाइड्स में। तो सबसे पहला है जो हमारा वो है इनिशियल फेज़। इनिशियल फेज़ में आपको किन किन बातों का ध्यान रखना है वो है होने वाली है ये। तो सबसे पहली चीज़ होगी आपको एग्ज़ाम के बारे में पता होना चाहिए। देखिए, आप जो भी एग्ज़ाम भर रहे हैं, आप Agniveer army, air force, navy, उनके अंदर कोई भी ट्रेड हो, भले ही वो नेवी का एसएसआर हो, एयरमैन हो या आर्मी का जीडी, क्लेरिकल, टेक्निकल, आपको उसके बारे में उसका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया ज़रूर पता होना चाहिए। ऐसा ना हो कि आपने तैयारी करनी स्टार्ट कर दी बट आपको लास्ट में पता लगे कि आप इस चीज़ के एलिजिबल ही नहीं थे, राइट? तो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया आप उसमें ज़रूर पता कर लें। उसका एग्ज़ाम पैटर्न कैसे होता है, मतलब एग्ज़ाम के रिलेटेड सारी चीज़ें आप बात पता कर लें कि कितने नंबर का होता है, कौन-कौन से सब्जेक्ट्स होते हैं, क्या-क्या इसमें क्राइटेरियाज होते हैं, वो सब आप स्टार्टिंग में ही चेक कर लें ताकि आपको बीच में जाके इन सब चीज़ों को लेके टेंशन ना लेनी पड़े, राइट? दूसरा, आप अपना सिलेबस भी ज़रूर अच्छे से जान लें, स्पेसिफिक मतलब सिलेबस में क्या-क्या है, सिलेबस किस किस चीज़ की रिक्वायरमेंट देता है। अगर देखें, मान लीजिए आपने मैथ्स ली है और उसमें बायो के क्वेश्चन ज़्यादा आ रहे हैं, तो ऑब्वियसली आप समझ जाएंगे कि ये ट्रेड मेरे लिए नहीं बना है क्योंकि इसमें बायोलॉजी ज़्यादा पूछी जा रही है, तो ऑब्वियसली कुछ बायो का ही ट्रेड होगा, राइट? तो वैसे आपको गलतियाँ नहीं करनी है।
अगला आपको जो मेन इसमें ज़रूरत पड़ने वाली है वो होने वाली है स्टडी मटेरियल की, राइट। तो जैसे आप हमारी agniveer army की वायु, नेवी या आर्मी की बुक्स देख सकते हैं, ये सब बुक्स आपको डेफिनेटली हेल्प करने वाली है। और एक अच्छा स्टडी मटेरियल आप अपने लिए ज़रूर परचेज कर लें, क्योंकि स्टडी मटेरियल ही होता है जो आपको गाइड करता है पूरे प्रोसेस के दौरान कि क्या आपको पढ़ना चाहिए और उसके अंदर क्या-क्या टॉपिक्स आपको पढ़ने चाहिए। तो मेक श्योर करें कि आप हमारी बुक्स को भी ज़रूर चेक करें, ये भी आपको आगे चल के हेल्प करने ही वाली है। अगला होने वाला है आपका basic foundation building, right. Basic foundation building में क्या होता है कि आप तैयारी स्टार्ट कैसे कर रहे हो। स्टार्टिंग में क्या करना है आपको, जो मेजर बेसिक सब्जेक्ट्स होते हैं जैसे मैथमेटिक्स, जीके और इंग्लिश। देखिए मैथमेटिक्स, जीके एंड इंग्लिश इसीलिए क्योंकि ये हर स्ट्रीम के मेजरली हर सब हर स्ट्रीम में ही पूछे जाते हैं, मैथ्स, जीके एंड इंग्लिश। तो इनको तो आप ओवरऑल प्रिपेयर कर ही लें स्टार्टिंग से, राइट। इसमें मतलब स्पेसिफिक आपको किसी चैप्टर वाइज नहीं पढ़ना है, ओवरऑल आपको पढ़ते जाना है, राइट। और दूसरा आपको ऑनलाइन कोर्सेज अगर आप परचेज कर सकते हैं, वैसे तो अगर आप करना चाहे तो करिए, नहीं तो यूट्यूब और गूगल में बहुत बहुत सारा कंटेंट पड़ा हुआ है जिसको आप यूटिलाइज कर सकते हो। देन सेल्फ स्टडीज़ आपको करनी होगी। और जहाँ तक बात है फिजिकल फिटनेस प्रिपरेशन की, तो वो स्टार्टिंग के तीन महीनों में आप प्रोग्रेसिव रखोगे। प्रोग्रेसिव जब मैं बोलता हूँ उसका मतलब है कि आप लॉन्ग डिस्टेंस रन्स मार सकते हैं, शॉर्ट स्प्रिंट ज़रूर मारे आफ्टर लॉन्ग डिस्टेंस रन्स, ताकि आपकी जो टाइमिंग है वो जो कि नेक्स्ट फेज़ में हम जिसमें जिसको यूज़ करने वाले हैं वो अच्छी हो जाए। और apart from that exercise, regular exercise, मतलब इसके अंदर आने वाले हैं आपके क्रंचेज, राइट, आपके पुशअप्स, पुलअप, वो सब एक्टिविटीज़ जो कि आपको आर्मी के फिजिकल में हेल्प करने वाली है। तो उसको हम प्रोग्रेसिव स्टेज में करेंगे, बिल्कुल आउटबर्स्ट नहीं हो जाना है, प्रोग्रेसिवली हम इसको धीरे धीरे करने वाले हैं। लॉन्ग डिस्टेंस रनिंग से स्टार्ट होगा, फिर short sprint and then exercises. तो ये सब बातें आपको अगले तीन महीने स्टार्टिंग के फॉलो करते रहनी है। मेक श्योर करें कि आप जो भी जो कॉमन सब्जेक्ट्स हैं जैसे मैथमेटिक्स, जीके एंड इंग्लिश, इनको आप डेली बेसिस पे प्रिपेयर करें। कोई भी टॉपिक उठा के आप पढ़ सकते हैं, आप कहीं से भी पढ़ सकते हैं, बुक से पढ़ सकते हैं, ऑनलाइन पढ़ सकते हैं। तो ये सब चीज़ें आपको ध्यान रखनी है। अब आता है हमारा अगला फेज़ टू। फेज़ टू का मतलब है चौथे से छठे छठे महीना, छठा महीना होने वाला है जिसमें कि हमारा एग्जाम होने वाला है। तो उस बीच में आपका टेम्पो कैसे चेंज होने वाला है, कैसे आप पढ़ाई करने वाले हैं, वो सब चीज़ें हम इसमें देखने वाले हैं। तो सबसे पहले पहले हम क्या देख रहे थे, एक से तीसरे महीने में आप स्पेसिफिक सब्जेक्ट की पढ़ाई नहीं कर रहे थे, आप ओवरऑल एक पूरा टॉपिक या पूरा मतलब मान लीजिए सब्जेक्ट ही ले रहे थे जिसमें से कोई भी आप रैंडम टॉपिक ले रहे थे। बट अब आपको वैसा नहीं करना है, आपको सब्जेक्ट वाइज पढ़ाई स्टार्ट करनी होगी। अब जब मैं कहता हूँ सब्जेक्ट वाइज, तो आप क्या कर सकते हो, हफ्ते में तीन तीन का डिवीजन कर सकते हो, राइट। तीन दिन आपने मैथ्स पढ़ लिया, तीन दिन आपने फिजिक्स पढ़ लिया, उसके अगले हफ्ते में आपने लिटरेचर मतलब इंग्लिश पढ़ लिया या ज्योग्राफी पढ़ लिया। तो ऐसे करके आपको चंक्स में बांट देना है तीन दिन में। उस मतलब उन तीन दिन में आप यही सब्जेक्ट पढ़ने वाले हो। अगर मैथ पढ़ोगे तो मैथ ही पढ़ोगे, उसके अलावा कोई सब्जेक्ट नहीं पढ़ोगे। तो ऐसे आपको सब्जेक्ट वाइज और डीपली आप टॉपिक्स को समझ पाओगे और आपके लिए चीज़ें नई नहीं होने वाली, क्योंकि आपने पिछले तीन महीने में वो सब चीज़ें पढ़ ली है, राइट।
इसमें भी जैसे आप मैथ्स, जीके, इंग्लिश और इंग्लिश स्पेसिफिकली देखिए इंग्लिश क्या है, इस बार agniveer में इंग्लिश को बहुत ज़्यादा तवज्जो दी गई है, तो मेक श्योर करें कि आप अंग्रेज़ी को तो बहुत अच्छे से कवर करें। वो आर्मी, नेवी, एयरफोर्स तीनों के लिए कॉमन है, तो मेक श्योर करें इंग्लिश और जीके एंड मैथमेटिक्स, ये तीन जो सब्जेक्ट्स हैं, माना ये थोड़े ब्रॉड सब्जेक्ट्स हैं, बट इनको भी आपको जब आप अपने फेज़ टू में तैयारी इसकी करोगे तीन से छः महीने में, उसमें आप में इन तीन सब्जेक्ट्स में आपको अच्छी खासी तवज्जो देनी है, राइट। उसके अलावा आपको mock test and practice sets आपको प्रिपेयर करने हैं। अब देखिए मॉक टेस्ट एंड आपको ये टेस्ट मिलेंगे कहाँ से, तो ये आपको मिलेंगे AgniveerOnline की साइट पे। तो मेक श्योर करें आप वहाँ पे जाके इन टेस्ट को ज़रूर निकाल लें, अपने लिए डाउनलोड कर लें और इसको अपनी प्रिपरेशन में लाएं। दूसरा होने वाला है आपका फिजिकल फिटनेस प्रिपरेशन में। जैसे अभी तक आप क्या कर रहे थे, long runs then short runs, right, और उसमें कोई टाइमिंग का फैक्टर हमने नहीं रखा था। तो अब क्या होगा, जो चार चौथे से छठा महीने होने वाला है उसमें आपको अपनी टाइमिंग लगा के रेस देखनी पड़ेगी, राइट। तीन महीने में आपने जितना स्टेमिना गेन करा है, अब जो अगले तीन महीने होने वाले हैं उस स्टेमिना की हेल्प से आप अपनी जो रेस टाइमिंग अभी तक बनी है उसको और इम्प्रूव करोगे। तो इस फेज़ में आपको टाइमिंग देखनी है आपको हर अपनी रेस में, राइट। अब वो रेस कैसी भी हो सकती है, लॉन्ग रेस या शॉर्ट रेस। वैसे ही यहाँ स्प्रिंट्स का भी है, स्प्रिंट्स में भी आपको अपनी टाइमिंग देखनी होगी, क्योंकि जितनी कम टाइम में आप स्प्रिंट मारते हो उतना ही आप अपना लास्ट चक्कर जो होता है, जिसको हम कहते हैं भर्ती में last and the golden round, उसको आप उतने अच्छे से कवर कर पाते हो। इसके अलावा जो एक्सरसाइज थी रेगुलर, रेगुलर आप जो पुलअप्स, पुशअप्स, चिनअप्स ये सब कर रहे हो वो आपको कंटिन्यू रखना है। उसमें कोई आपको इंटेंसिटी बढ़ाने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि उतनी रिक्वायरमेंट्स होती नहीं है और पूरे छः मंथ, मंथ के दौरान आपकी जो नॉर्मल एक्सरसाइज है उसमें आप डेफिनेटली बूस्ट कर ही लेते हो और ज़्यादा रिक्वायरमेंट्स होती नहीं है डिफेंस में भी। बा-, आपके बारह, ज़्यादा से ज़्यादा बारह से पंद्रह चिनअप्स होते हैं, पुलअप्स होते हैं, हाई जंप होता है, वो तो वो सब आप आराम से एक्सरसाइज में कवर कर सकते हो, राइट। तो इसमें आपको क्या समझ आया, सबसे पहला कि mock test and practice sets आपको ये ज़रूर फॉलो करने हैं। आपको डेटा कहीं से भी आप ले सकते हो, ऑनलाइन, ऑफलाइन, वो जहाँ से भी हो, आपको मॉक टेस्ट प्रिपेयर करने हैं टाइमिंग लगा के कि भाई मैंने एक घंटे का टाइम सेट कर दिया है, उसमें मैं कितना सॉल्व कर रहा हूँ, और उसके बाद आपको उसका रिजल्ट देखना है, सो that आप अपनी परफॉर्मेंस को जज कर पाओ कि आपने पिछले तीन महीने में और, अ, आने वाले टाइम में भी कितना पढ़ा। और मैं आपको वैसे सजेस्ट करूँगा जो मॉक टेस्ट होंगे वो अपने आप, अ, पाँचवें से छठा जो लास्ट के दो महीने हैं उसमें आप इसको अमल में लेके आएँ, उसमें इसका आप यूज़ करें ताकि, अ, आप चेक कर सकिए आपने प्रोग्रेस कितना करा है पिछले चार महीनों में। अगला होने वाला है हमारा रिवीजन। सी लास्ट में रिवीजन करना ज़रूरी है, क्योंकि आपने जितना भी अब तक पाँच महीने तक पढ़ा है, जितना भी आपने क्यूमुलेट करा है नॉलेज को, उसको आप एक बार ऊपर से और पढ़ लोगे तो वो चेरी ऑन केक का काम करता है। तो इसमें आपको कुछ नहीं करना, जितने भी आपने पहले नोट्स बनाए हैं, आपको पूरी किताब नहीं पढ़नी, आपने जो बीच बीच में नोट्स बनाए होंगे उन नोट्स को आपको फॉलो करना है। उसके साथ साथ आप अपने Sample papers and previous year question papers को भी देखते रहो ताकि आपको आइडिया मिले कि पिछले साल कैसे क्वेश्चन आए थे। और मेजरली होता यही है कि जो प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर होते हैं वो अगले साल आने के लिए उसमें भी आ ही जाते हैं, right. And your last and the final stages में आता है आपका, जिसमें कि आप अपना कॉन्फिडेंस बिल्ड करते हो और रिव्यू करते हो सारे टॉपिक्स को ऊपर ऊपर से कि हाँ ठीक है, आपने इतना सिलेबस कवर कर लिया है। इसके अलावा जो दूसरा टर्म है confidence building. See confidence building मैं इसीलिए कह रहा हूँ कि होता है कि बच्चे पूरा छः महीने ख़त्म होते होते उनका कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ उनको लगता है कि उन उनमें कमी रह गई है, बट उस टाइम पे हमारे को फाइनल टाइम पे ये सब चीज़ें नहीं सोचनी है। हमें अंदर कॉन्फिडेंस रखना है, अपने पॉजिटिव माइंडसेट रखना है, पॉजिटिव चीज़ों को ही सोचना है और अपनी तैयारी में जी जान लगा देनी है, भले ही वो फिजिकल हो या फिर आपकी एग्ज़ाम्स के लिए हो, रिटर्न के लिए हो, राइट। और आखिर में आपको जो आखिर के कुछ आपके दिन होने वाले हैं उसमें आपको रेस्ट एंड रिलैक्सेशन देना है। देखो लास्ट टाइम तक भी आप अपनी बॉडी को तोड़ते रहोगे तो हो बहुत हद तक चांसेस है कि आपकी बॉडी में फटीग बना रहे आपकी भर्ती के टाइम तक। एंड इसके अलावा जैसे आप पढ़ाई कर रहे हो इतने टाइम से, छः महीने से आप रेगुलर पढ़ रहे हो, रेगुलर से पढ़ रहे हो, तो लास्ट के आने वाले टाइम पे थोड़ा आप रिलैक्स हो सकते हैं। रिलैक्स के टाइम पे मतलब मैं कह सकता हूँ आप किसी छोटे स्मॉल ट्रिप पे जाइए या फिर फैमिली के साथ बैठिए, थोड़ा अपने लिए टाइम निकालिए। तो ये सब चीज़ें आपको एंड टाइम पे फॉलो करनी है। तो इस तरीके से आप छः महीने के अपने रेजिम को पूरा कर पाएंगे और अपने आप को और सक्षम बनाएंगे agniveer बनने के लिए। आशा करता हूँ आज का वीडियो आप सभी को अच्छा लगा होगा। अगर हमारा वीडियो पसंद आए तो हमारे फेसबुक एंड इंस्टा चैनल को भी आप फॉलो कर सकते हैं एंड मेक श्योर कीजिए कि हमारी वेबसाइट को आप ज़रूर विजिट करें। जय हिंद।